दोस्तों, मनोकामना की पूर्ति के लिए महिला एवं पुरुष दोनों ही मंदिर जाते हैं। मगर क्या आपने कभी कोई ऐसा मंदिर देखा है जहाँ जाने पर मर्द भी औरत बन जाते हैं? दरअसल ये मंदिर केरल के kollam जिले में स्थित है। इसका नाम KOTTANKULANGARA SREE DEVI मंदिर है। ये काफ़ी प्राचीन मंदिर है। यहाँ की परंपरा बिल्कुल अनोखी है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में इस मंदिर और इसकी परंपरा के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये मंदिर केरल में स्थित है। इस मंदिर में पुरुष बिना स्त्री का रूप धारण किए प्रवेश नहीं कर सकते। माना जाता है कि ये एक देवी का मंदिर है, जिनकी पूजा का अधिकार महिलाओं को मिला है। ऐसे में पुरुष इस मंदिर में अपने सामान्य रूप में अंदर नहीं आ सकते। इस मंदिर में जाने के लिए पुरुषों को साड़ी पहननी होती है, साथ ही उन्हें पूरा सोलह श्रृंगार करना होता है, तभी वो स्त्री जैसे दिखते हैं। लोग यहाँ पूर्ण श्रद्धा के साथ दर्शन के लिए आते हैं। पुरुषों के सजने के लिए मंदिर परिसर में कमरा बनाया गया है। यहाँ स्त्रियों की वेशभूषा से लेकर नकली बाल एवं गहने मौजूद हैं। कई पुरुष अपनी मन्नत पूरी होने पर यहाँ श्रृंगार का सामान भी भेंट करते हैं। मान्यता है कि इस मंदिर में जो भी पुरुष सच्चे मन से मुराद मांगता है, उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस मंदिर में महिलाओं के अलावा पुरुष भी आस्था रखते हैं। तभी यहाँ आयोजित होने वाले विशेष उत्सवों में मर्दों की संख्या ज़्यादा होती है। इस मंदिर में chamaya vilakku उत्सव मनाया जाता है। इस समारोह में शामिल होने के लिए देश के हर कोने से पुरुष आते हैं। मर्दों के अलावा यहाँ ट्रांसजेंडरों की भी भीड़ होती है। उनका मानना है कि जहाँ समाज में उन्हें तिरस्कार मिलता है, वहीं इस मंदिर में उन्हें सम्मान मिलता है। ये मंदिर काफ़ी प्राचीन है और आज तक अपने प्राकृतिक स्वरूप में है। यहाँ मंदिर के ऊपर ना तो कोई छत है और ना ही कोई कलश। इस राज्य का यह ऐसा एकमात्र मंदिर है जिसके गर्भगृह के ऊपर छत या कलश नहीं है। इस मंदिर में प्रवेश के लिए पुरुषों के कपड़े पहनने के पीछे एक पौराणिक मान्यता बताई गई है। मान्यता के अनुसार कुछ चरवाहों ने महिलाओं के कपड़े पहनकर पत्थर पर फूल चढ़ाए थे, जिसके बाद उस पत्थर से दिव्य शक्ति निकलने लगी थी। बताया जाता है कि चरवाहों के ऐसे पूजा करने के बाद से ही यहाँ मंदिर बनवाया गया। हालांकि इसे दूसरे मंदिरों की तरह ज़्यादा भव्य नहीं बनाया गया, मगर इसकी महत्ता को देखकर लोग यहाँ दर्शन के लिए आते हैं। मंदिर के सिलसिले में एक और कहानी प्रचलित है, जिसके तहत कुछ लोग मंदिर में मौजूद एक पत्थर पर नारियल फोड़ रहे थे, तभी पत्थर से खून निकलने लग गया, जिसके बाद से यहाँ की पूजा की जाने लगी। माना जाता है कि देवी माँ यहाँ पत्थर के स्वरूप में विराजमान है, तभी पत्थर से खून निकल रहा था। यहाँ पूजा करने एवं दर्शन करने मात्र से ही भक्तों के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। तो कैसा लगा आपको इस मंदिर के बारे में जानकर? क्या आप भी इस मंदिर में जाना चाहेंगे? मुझे कमेंट्स में बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।